Hello students, so once again you all are most welcome is in today's class. So students आज की क्लास में आप सबका स्वागत है। सो, आज की क्लास में स्टूडेंट्स हम लोग class twelve psychology chapter number five कर रहे हैं, जैसा कि आप सब जानते हैं। सो, इस वीडियो सीरीज का यह पार्ट नंबर सिक्स होगा। सो, अभी तक हमने टोटल जो है फाइव पार्ट बनाए हैं क्लास ट्वेल्व साइकोलॉजी के चैप्टर नंबर फाइव को लेकर स्टूडेंट्स। सो अगर आपने नहीं देखा तो इस वीडियो को देखने के बाद आप उनको जरूर देखना। यह हमारी साइकोलॉजी जो मैंने हिंदी मीडियम के लिए बेसिकली बनाई है, आप उस प्लेलिस्ट में जाके वहां से भी देख सकते हैं। ओके, तो सबसे पहले चल लेते हैं स्टूडेंट्स, हम लोग देखते हैं आज की वीडियो का एजेंडा क्या है, मेन हेडिंग हमें क्या मिलेगी पढ़ने के लिए। तो सबसे पहली जो हमारी हेडिंग मिलेगी पढ़ने के लिए, बेसिकली एक ही मेन हेडिंग है, तो हमें वो मिलेगी पढ़ने के लिए, वो क्या है बताया जाएगा आपको आज यहाँ पर कि मानवतावादी अस्तित्वपरक चिकित्सा क्या होती है, हम इसके बारे में डिटेल से समझेंगे। इसके अंदर हमें दो सब हेडिंग मिलेंगी। तो पहला आपका हो जाएगा अस्तित्वपरक चिकित्सा और इसके अंतर्गत हमें आत्मसिद्धि के बारे में जानने को मिलेगा। नेक्स्ट आपका मिलेगा सेवार्थी केंद्रित चिकित्सा, जिसे हम अच्छे से समझेंगे। ओके, आगे जाने से पहले स्टूडेंट्स आप सबको बता दूं कि मैंने आप सबके लिए class twelve psychology specially for Hindi medium के लिए मैंने साइकोलॉजी का एक मैंने वेबसाइट बनाई है, जहां से आप जा करके नोट्स को देख सकते हैं या जो साइकोलॉजी के जो भी इंपॉर्टेंट क्या कहते हैं टॉपिक्स होंगे, जो भी इंपॉर्टेंट आपके पास नोट्स हो गए या क्वेरीज हो सकती हैं या प्रीवियस क्वेश्चन पेपर हो सकते हैं, मैं यहाँ डिस्कस करूंगा। तो आप इनको सर्च करके यहाँ से आप बेनिफिट उठा सकते हैं, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है। अपने फ्रेंडों में भी जरूर शेयर कीजिएगा। नेक्स्ट स्टूडेंट्स आप सबके लिए एक फाइनल मैं स्क्रीनशॉट यहाँ पर और दे रहा हूँ, थोड़ा सा एक मिनट का टाइम और ले लूंगा आपका। जैसे कुछ होता है ना कि कुछ कई बार ऐसा होता है कुछ स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन होती है कि प्लेलिस्ट में कैसे जाया जाए, सभी वीडियोस हमें सर मिलती नहीं है, तो बेसिकली उन स्टूडेंट्स के लिए है। अगर आपको पता है तो आप स्किप कर दीजिए इसे, ठीक है। ये बेसिकली उन स्टूडेंट्स के लिए है जिसे प्लेलिस्ट में जाना नहीं आता। तो प्लेलिस्ट में अगर आपको जाना नहीं आता तो होम टैब पे जाकर स्टूडेंट्स आप देखेंगे प्लेलिस्ट का यहाँ पर टैब, और इसके अंदर आपको जब स्क्रॉल करेंगे तो आपको मिलेगा class twelve psychology for Hindi medium NCERT based पे। तो मैंने आपको सेपरेट प्लेलिस्ट दे रखी है, तो मैंने chapter one, chapter two, chapter three, chapter four और चैप्टर फाइव की मैं बना ही रहा हूँ, तो चैप्टर फाइव आपको रिसेंटली जल्दी से जल्दी मिल जाएगा। तो यहाँ से आप हिंदी मीडियम की साइकोलॉजी बहुत अच्छे से स्टडी कर सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, और इतनी मेहनत से वीडियो बनाई जाती है, वीडियो को पूरा देखा करो यार। जहां तक मेरा ऐसा मानना है कि अगर आप एक एक चीजों को अच्छे से समझते हो तो चीजें आपकी बहुत अच्छे से क्लैरिफाई हो जाएंगी, और यही मेरा उद्देश्य है। तो वीडियो को पूरा देखा करो स्टूडेंट्स, बीच में छोड़ के भागने का कोई मतलब नहीं है, इतनी जल्दबाजी अच्छी नहीं बात होती, राइट। तो हमें जो सबसे पहले हेडिंग मिलती है पढ़ने के लिए वो है मानवतावादी अस्तित्वपरक चिकित्सा। ओके, सो इसके अंतर्गत देखो हमें बताया जा रहा है यहाँ पर कि मानवतावादी अस्तित्वपरक चिकित्सा की धारणा है, मतलब क्या धारणा है मानवतावादी जो अस्तित्वपरक है उसकी चिकित्सा क्या है। मानवतावादी मतलब हमने जो एक अपना मानवतावादी सिस्टम बना रखा है और उसके अस्तित्व को होने की वजह से, राइट, आ, हमारी ये सबकी एक धारणा बन गई। वो धारणा क्या है वो हम देख लेते हैं कि मनोवैज्ञानिक कष्ट, जो मनोवैज्ञानिक कष्ट होता है वो क्यों होता है, बताया जा रहा है कि व्यक्ति के अकेलेपन की वजह से होता है, विसंबंधन की वजह से होता है। विसंबंधन कहने का मतलब संबंध आपका सभी के साथ अच्छा ना होना या संबंध होना ही ना, ये दोनों ही बातें यहाँ पर ये ज्यादा बेटर होगा कि आपका संबंध न होना तथा जीवन का अर्थ समझने और यथार्थ संतुष्टि प्राप्त करने की अयोग्यता की भावना के कारण उत्पन्न होता है। यथार्थ संतुष्टि मतलब आप संतुष्ट अपने जीवन से, जो आपको संतुष्टि चाहिए वो आपको मिल नहीं रही है, तो इन सब भावनाओं की वजह से आप क्या होते हो, मनोवैज्ञानिक कष्ट से गुजरते हो, आपको कष्ट होता है। ओके, फिर आपको आगे बताया जा रहा है स्टूडेंट्स कि मनो, मनुष्य जो है व्यक्तिगत समृद्धि मतलब पर्सनल जिसे ग्रोथ कहते हैं, व्यक्तिगत समृद्धि का मतलब होता है पर्सनल ग्रोथ, और आत्मसिद्धि से कहते हैं सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। एक अच्छा सा वर्ड जिसके बारे में आपको पहले समझा दूं तब हम आगे चलते हैं। सेल्फ एक्चुअलाइजेशन होता क्या है सबसे पहले इसको जान लेते हैं स्टूडेंट्स। मैस्लो की हायरार्की है ना, मैस्लो की जो हायरार्की थी हमने उसके अंदर पढ़ा था, आ, क्या पढ़ा था उसके, उसके अंदर कि हमारा एक जो आ, क्या कहते हैं ना, हमारा एक बेसिक सबसे पहले नीड होता है, सबसे बेस हमारी जो मेन रिक्वायरमेंट होती है, तो उस बेस पे एरिया ज्यादा है इतना बड़ा, ठीक है, तो ये हमारी बेसिक रिक्वायरमेंट है स्टूडेंट, ठीक है। तो बेस पे एरिया बहुत ज्यादा है तो हमारी बेसिक रिक्वायरमेंट है। इसके बाद हम कहाँ जाते हैं, इस, अच्छा इसमें होता क्या है, इसमें आपका फूड होता है, वाटर होता है, स्लेटर होता है, ये हमारी बेसिक रिक्वायरमेंट। जैसे आप भी अगर इस जीवन में आए हो तो आपका मेन गोल क्या होगा, सबसे पहले आपको खाना अच्छे से मिले, आपको पानी मिले और स्लेटर मतलब रहने के लिए जगह मिले, है ना, तो ये आपकी बेसिक चीज हो गई। उसके बाद आप सेफ्टी की तरफ भागते हैं, जैसे आपको ये तीन चीज मिल गई तो आप सेफ्टी की तरफ जाते हैं, सिक्योरिटी एंड स्टेबिलिटी की तरफ मूव करते हो कि हाँ स्टेबल हो जाए, थोड़ा सा कमा वमा के पैसा रख ले, और सिक्योरिटी की तरफ ताकि आप बिल्कुल मतलब अपने आपको सेफ रख सके, तो यहाँ भागते हो आप, है ना, घर मकान बना लेते हो। इसके बाद अब ये भी चीज हो जाती है, उसके बाद रिलेशनशिप आप देखते हो, आपका रिलेशनशिप कितना बढ़िया है, आप उसको मेंटेन करते हो, है ना। आपकी जैसे अगर आप मेल हो तो आपकी वाइफ हो गई, फीमेल है तो आपका हस्बैंड हो गया, या आपके जो फैमिली हो गए, जो रिश्तेदार हो गए, वो सारा सारा सब कुछ इसके अंदर आ जाएगा, थोड़ा सा ऊपर आके यहाँ पर बेसिकली आ जाएगा। रिस, फिर आगे हम मूव करेंगे, फिर यहाँ देखा respect for yourself others, तो आगे जाकर के यहाँ आपने रिलेशनशिप बनाया, इसके बाद रिस्पेक्ट फॉर योरसेल्फ, अपने लिए भी रिस्पेक्ट आप ढूंढते हो, राइट, ऊपर सबसे ऊपर वाले लेवल पे respect for yourself and others के लिए। और इसके बाद जो आपको फिर फाइनली जो स्टेज आपका होता है वो होता है सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, मतलब आप अपने जीवन के जो भी आपके पास शक्तियां हैं उनको रियलाइज करने की कोशिश करते हो, इसे कहते हैं रियलाइजिंग योर फुल पोटेंशियल, अपने पूरे पोटेंशियल को आप रियलाइज कर पाते हो सबसे टॉप पे, यही आपका होता है स्टूडेंट्स सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। तो वही यहाँ बताया जा रहा है कि आत्मसिद्धि, हम लोग क्या करते हैं, मनुष्य क्या करता है स्टूडेंट्स, मनुष्य व्यक्तिगत समृद्धि पाना चाहता है और आत्मसिद्धि से कहेंगे सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की इच्छा था संवेगात्मक रूप से विकसित होने की सहज आवश्यकता से अप्रेरित होता है। ओके, मतलब ये सारी जो हमारी आवश्यकता है इससे अप्रेरित होता है, मतलब ये पाना चाहता है। ओके, जब समाज और परिवार के द्वारा ये आवश्यकताएं बाधित की जाती हैं, लेकिन क्या होता है स्टूडेंट, जब समाज या परिवार इन बेसिक आवश्यकताओं को लेकर के आपको बाधा देता है या बाधा आपके लिए उत्पन्न होती है समाज में रहकर परिवार में रहकर के, तो मनुष्य मनोवैज्ञानिक कष्ट का अनुभव करता है, तो उसी टाइम आपको कष्ट का अनुभव होता है।
अब यहाँ पर बताया जा रहा है आगे कि आत्मसिद्धि को एक सहज शक्ति के रूप में परिभाषित किया गया है। थोड़ा सा आत्मसिद्धि को ये बता रहे हैं कि एक सहज शक्ति है आपके अंदर, राइट, जो व्यक्ति को अधिक जटिल, जो व्यक्ति क्या करती है, अधिक जटिल बनाती है, कॉम्प्लेक्स से कहेंगे, संतुलित बैलेंस बनाती है और समाकलित होने के लिए अर्थात बिना खंडित हुए जटिलता एवं संतुलन प्राप्त करने के लिए प्रेरित करती है। ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पर समाकलित होने का मतलब स्टूडेंट्स कि आप एक पूरी तरह से इकट्ठा एक समअप हो जाओ, मतलब एक मतलब मिक्स फॉर्म में रहो। ओके, आप टोटलिटी में, इन टोटलिटी से कहेंगे ना, एक आपके अंदर टोटल समावेश है बहुत सारी चीजों का। ओके, तो इसे समाकलित कहेंगे, इसे इंग्लिश में इंटीग्रेशन कह सकते हैं, इंटीग्रल्स कह सकते हैं। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि होने के लिए अर्थात बिना खंडित हुए, जो बिना खंडित हुए जटिलता एवं संतुलन प्राप्त करने के लिए प्रेरित करती है कि आप जटिलता आ, आपके अंदर हो, एक कॉम्प्लेक्सिटी हो और आपका जो जीवन हो बैलेंस्ड हो, जटिलता होने के साथ पूरी तरह से बैलेंस्ड हो, तो इसको लेके प्रेरित है। फिर आपको आगे बताया जा रहा है कि समाकलित होने का तात्पर्य यहाँ यह है कि साकाल्य बोध आपको पूरी तरह से क्या हो, एक इंटीग्रल आपको एक क्या कहते हैं ना, अवेयरनेस आपको, आपको बोध हो, आपको ज्ञान हो, एक संपूर्ण व्यक्ति होना जिसे कहते हैं, भिन्न भिन्न अनुभवों के होते हुए भी मूल भाव वही व्यक्ति, आ, मूल आ, मूल भाव में वही व्यक्ति होना, मतलब आपके अंदर कॉम्प्लेक्सिटी है, आपको ज्ञान सभी, अनुभव सभी, ठीक है, आप संपूर्ण व्यक्ति होने के साथ साथ आपको अलग अलग अनुभव भी हैं, लेकिन आपका एक मूल व्यक्तित्व होगा जो वही बना हुआ है, उसे हम देख सकते हैं, उसे समझ सकते हैं। तो वही यहाँ समझाया जा रहा है स्टूडेंट्स, आपका भी अपना एक मूल व्यक्ति होगा ना, हम सबका है, तो वो यहाँ बताया जा रहा है, जैसे आत्मसिद्धि को यहाँ पर बेसिकली एक्सप्लेन किया उन्होंने आत्मसिद्धि के बारे में। मैंने आपको आत्मसिद्धि पहले ही आपको बता दिया, ठीक है। फिर आपको आगे बता रहे हैं स्टूडेंट्स कि जिस तरह से भोजन या पानी की कमी आ, कष्ट का कारण होती है ना, भोजन पानी की कमी की वजह से हमें कष्ट होता है ना कि नहीं, नहीं होता। अगर पानी नहीं मिले देखो कितनी बुरी हालत हो जाती है, और पानी सबसे इजीली मिल जाता है कि पानी ही हमारे जीवन का मेन सोर्स है स्टूडेंट, अपनी ध्यान से ऑब्जर्व करना, जो सबसे सस्ते मिलता है वो बहुत ही महंगा होता है बेसिकली, जैसे एयर हो गया, ऑक्सीजन सबसे सस्ते में फ्री में मिलता है हर जगह, राइट, लेकिन वो उसके बिना तो हम जीवन एक आध दो मिनट भी नहीं जी सकते। ओके, उसी तरह आत्मसिद्धि का कुंठित होना भी कष्ट का कारण होता है। अगर आत्मसिद्धि उसी तरह से अगर आत्मसिद्धि जब आपकी कुंठित हो जाएगी तो आपको कष्ट मिलेगा। ओके, तो यहाँ पर मतलब अपने पोटेंशियल को जब रियलाइज नहीं कर पाओगे, अपनी जो शक्ति है, क्षमता है, उसी से आप अगर डिस्टर्ब हो जाओगे तो आपको दिक्कत होगी। कह रहे हैं जब सेवार्थी, सेवार्थी मतलब कौन, जो मनोरोगी है, अपने जीवन में आत्मसिद्धि की बाधाओं का प्रत्यक्षण कर उनको दूर करने योग्य हो जाता है, तब रोगा आ, रोगोपचार घटित होता है। कहते हैं जब सेवार्थी मतलब जो मनोरोगी है अपने जीवन में आत्मसिद्धि की जो भी उसकी बाधाएं हैं उसको दूर कर देता है, ओके, तब उसको क्या कहा जाएगा, ऐसी अवस्था में रोगोपचार घटित होता है, मतलब वो रोग से मुक्ति पा जाता है। ओके, आप भी जरा अपने बारे में सोचिए, अभी आप अलग अलग फेज से गुजर रहे हैं, अभी आप जो है फूड, वाटर एंड स्लेटर को लेके मूव कर रहे हैं, तो ऐसे एक एक स्टेप आपका ग्रोथ पे तरफ जा रहा है। ओके, फिर आपको आगे बताया जा रहा है स्टूडेंट्स, लेकिन हम लोग क्या होते हैं ना, कई बार इन्हीं नीचे के स्टेप बेस में ही प्रॉब्लम में फंस जाते हैं, सेल्फ एक्सप्रेशन जो होता है वहां पहुंच ही नहीं पाते, तो हमारा जीवन बहुत डिस्टर्ब हो जाता है, हम लोग एक पीस नहीं मिल पाती स्टूडेंट, हम लोग शांति नहीं मिल पाती। कह रहे हैं आत्मसिद्धि के लिए आवश्यक है कि संवेगों की मुक्ति मुक्त अभिव्यक्ति। अच्छा, बड़ी इंटरेस्टिंग बात इन्होंने बताया कि आत्मसिद्धि जो होती है स्टूडेंट्स, इसका मतलब यहाँ पर यह है, इसके लिए आवश्यक यहाँ पर यह है कि जो हमारे अंदर संवेग आ रहे हैं, जो हमारे इमोशंस आ रहे हैं, संवेग मतलब क्या होता है, इमोशंस आ रहे हैं, जो हमारे इमोशंस है उसकी मुक्त अभिव्यक्ति हो। मुक्त अभिव्यक्ति का मतलब हो गया कि उसको आप फ्री होकर के आ, आ, मुक्त रूप से इसे कहेंगे आ, एक्सप्रेस कर पाओ, दिखा पाओ, बता पाओ, है ना। जैसे आपके अंदर जो विचार चल रहे हैं मुक्त रूप से कह पाओ, तो ही आपका क्या है, आपकी भावना जो है बेसिकली मुक्त रूप से अभिव्यक्त हो पा रही है। फिर कह रहे हैं समाज एवं परिवार क्या करते हैं कि इस मुक्त अभिव्यक्ति को नियंत्रित करते हैं, और हम जिस समाज में रहते हैं उस समाज में हम मुक्त मुक्त अभिव्यक्ति अपनी आ, क्या कहते हैं बातों को रख नहीं पाते या कह नहीं पाते, वो चीज हो नहीं पाती। अच्छा, मैं रोकता कौन है? कह रहे हैं कि समाज और परिवार इन संवेगों की इस मुक्त अभिव्यक्ति को नियंत्रित करते हैं, यही रोकते हैं हमें, है ना। रोकते इन द सेंस मतलब नियंत्रित करते हैं, मतलब उसको डायरेक्शन देते हैं। कहने मतलब ये है, रोकना सही शब्द नहीं होगा, नियंत्रित करना मतलब डायरेक्शन देना। जैसे एक बच्चा है, अब वो लेट से कि उसने सुना कहीं कुछ गलत चीज उसने सुन लिया, गलत चीज बोलने लगा अपने घर में, फैमिली में आकर के, है ना, दोस्तों के बीच में कोई गलत, कुछ गलत चीज उसने सुना, कुछ ऐसी चीजें जो सही नहीं है समाज के लिए, अब उसने सुना कि अपने परिवार में बोल रहा है, राइट, तो उसके परिवार के लोग उसको दो चाटा मारेंगे और उसको सही लाइन पे लाने के लिए उसको समझाएंगे, नहीं बेटा ये गलत बात है, ऐसे नहीं वैसे। तो उसके दिमाग में एक बार अचानक से कंफ्यूजन आ जाएगी, बोले यार मैंने तो ऐसा कुछ किया नहीं, आखिर मैंने मुझे मार क्यों पड़ी। तब उसको आइडिया लगेगा ना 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 इसका कुछ रीजन है। तो वो इस तरह से वो अपनी अभिव्यक्ति को लेकर के थोड़ा सा अवेयर हो रहा है, यहाँ पर आप ऐसा कह सकते हैं। लेकिन कई बार लोग समझ नहीं पाते, तो ऐसी अवस्था में उनको डिस्टर्बेंस हो जाती है जो हम यहाँ पर देख रहे हैं। स्टूडेंट्स कह रहे हैं क्योंकि उन्हें भय होता है कि संवेगों की मुक्त अभिव्यक्ति से समाज को क्षति पहुंच सकती है, है ना। बताइए जरा, अगर इस बच्चे ने जो गलत आदत पाल रखी है समाज में जाके और मुंहफट होकर कुछ बोले, कुछ कहे, है ना, तो बताओ समाज में कितनी समस्या हो जाएगी, राइट। तो समाज में समस्या होगी, तो इसी वजह से हम हमें उसे एक सही नियंत्रण में लाना जरूरी होता है, क्योंकि इससे ध्वंसात्मक शक्तियां उत्पन्न हो सकती हैं, राइट। अगर आप मुक्त अभिव्यक्ति लगे करने अपनी मनमानी, मुक्त अभिव्यक्ति भी क्या होनी चाहिए, कंट्रोल फॉर्म में होनी चाहिए, एक रैशनल फॉर्म में होनी चाहिए, तर्क तर्कपूर्ण ढंग से तरीके से होनी चाहिए, है ना। मुक्त अभिव्यक्ति का मतलब समाज हमें कहीं ना कहीं से उसको नियंत्रित कर रहा है ना, रोक रहा है, परिवार हमें रोक रहा है ऐसी चीजें करने से, नहीं तो मनमानी होने लगे ना स्टूडेंट्स। हमारे समाज में इतने सारे सिस्टम क्यों बनाए गए हैं, बहुत सारे सिस्टम बनाए गए हैं, अलग अलग धर्म में अलग अलग सिस्टम है, राइट, एक तरीके हैं, तौर तरीके हैं, तो सामाजिक के तौर तरीके हैं, धार्मिक तौर तरीके अलग अलग हैं, पारिवारिक तौर तरीके अलग अलग हैं, तो ये कहीं ना कहीं हमारे जो है अभिव्यक्ति को ये नियंत्रित कर रहे हैं, ओके। वही यहाँ बताया बताया जा रहा है, अगर ये नियंत्रित नहीं होगा तो क्या हो जाएगा, विध्वंस शक्तियां उत्पन्न उन्मुक्त होगी, मतलब एक कुछ न कुछ एक विध्वंसकारी चीजें होंगी। कह रहा है यह नियंत्रण सामयिक समाकलन की प्रक्रिया को निष्फल करके विध्वंस व्यापार व्यवहार और नकारात्मक संवेगों का कारण बनता है। और कई बार ऐसा होता है कि जो भी आपका नियंत्रण है सामयिक समाकलन की प्रक्रिया को निष्फल करके जो प्रक्रिया परिवार या समाज हमें दे रहा है, हम पर लगा रहा है, वो निष्फल हो जाता है, वो सही उसका मायना हमें समझ में आता नहीं या उसको हम सही से आ, क्या कहते हैं बैलेंस नहीं कर पाते, तो उस अवस्था में उसका एक नकारात्मक संवेगों का कारण वो बनता है। और जो बच्चा लेट से कि इस बच्चे ने कुछ बाहर से सीख के आया और घर में उसका यूज कर रहा है, उपयोग कर रहा है, राइट। अब उसका इसने अनुप्रयोग घर में ही करना शुरू कर दिया, अपने समाज में ही करना शुरू कर दिया, तब क्या होगा? तो समस्या ये हो जाएगी, उसको डांट पड़ेगी, मार पड़ेगी, है ना, और बहुत कुछ सहना पड़ेगा। तो उससे क्या हो जाएगा, डिप्रेशन में चला जाएगा, वो समझ नहीं पाएगा अचानक यार ऐसा क्यों हो रहा है, बिकॉज वो अपने आप को नियंत्रित नहीं कर पाया या सही से नियंत्रण उसका हुआ नहीं, या नियंत्रित आ, करने की आ, जो आ, क्या कहते हैं ना, करने की वजह से उसने अपने संवेगों को समझा नहीं। ओके, तो यहाँ पर नकारात्मक संवेग का कारण बनता है। इसलिए चिकित्सक के दौरान, चिकित्सा के दौरान, अब यहाँ पर जरा ध्यान सुनिएगा, कह रहे हैं इसलिए चिकित्सा के दौरान एक अनुज्ञात्मक, अनिर्णयात्मक और स्वीकृत पूर्ण वातावरण तैयार किया जाता है। इसी वजह से स्टूडेंट जब चिकित्सा जिस मनोरोगी की करनी है उस मनोरोगी के लिए अनुज्ञात्मक मतलब बिल्कुल काइंड, वैसे दयालु जब होता नहीं, इसका अनुज्ञात्मक का मतलब हो गया काइंडनेस या जेनेरियस, एक अच्छा सा वर्ड है इंग्लिश का, जिसे कहते हैं बिल्कुल अपने वो अपने इच्छा से उसके ऊपर दया एक भावना रखना, किसके ऊपर, सेवार्थी के ऊपर। अनिर्णयात्मक और जो बात बोले उसकी बात का कोई निर्णय वहां पर डिसीजन न बनाना, मतलब कुछ इस तरह से आप समझ सकते हो, इसे नॉन जजमेंटल आप कह सकते हैं। स्वीकृत पूर्ण मतलब उसे पूरी तरह से परमिशन दिया जाए, उसकी जो बात है वो उसको परमिशन कह रहा हूं बेसिकली मैं यहाँ पर, उसकी बात को स्वीकृत मिले मतलब एक्सेप्टेंस मिले। जैसे अब बच्चा है ना कुछ बोलता है कि नहीं मुझे आ, क्या कहते हैं चांद पे जाना है, या चांद मेरे लिए लेके आओ नीचे, है ना, मुझे चंदा मामा के पास जाना है, तो हम उसको स्वीकृति देते हैं, ठीक है बेटा हम ले आएंगे आपके लिए, तो हम उसको स्वीकृति दे रहे हैं ना यहाँ पर स्टूडेंट्स। उसी तरीके से रोगी के साथ में हम स्वीकृति देते हैं। तो यहाँ पर तीन आपको पॉइंट मतलब वर्ड यहाँ पर शब्द आपको मिल रहे हैं, इनको आपको ध्यान रखना है कि इसलिए चिकित्सा के दौरान ये अनुज्ञात्मक, अनिर्णयात्मक और स्वीकृतपूर्ण वातावरण तैयार किया जाता है। तो कौन सा वातावरण तैयार किया जाता है स्टूडेंट्स, वो क्या है आप मुझे आ, बता सकते हैं, और या अपने कॉपी पे भी लिख सकते हैं, बिकॉज ये तीनों ही आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में पूछा सकता है या एमसीक्यू क्वेश्चन बन सकते हैं, या जो मैंने आपको बताया यहीं से एमसीक्यू क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकते हैं। कह रहा है जिसमें सेवार्थी के संवेगों की मुक्त अभिव्यक्ति हो सके। अच्छा, ऐसा वातावरण क्यों तैयार किया जाता है? बिकॉज ऐसे वातावरण में वो जो सेवार्थी होगा, मतलब जो आपका मनोरोगी होगा, उसकी मुक्त अभिव्यक्ति हो सके, अपनी बातों को खुलकर कह सके तथा जटिलता, संतुलन और समाकलन समाकलन प्राप्त किया जा सके। इस तरह से जो भी जटिलता है, संतुलन है और समाकलन हम प्राप्त कर सके। इसमें मूल पूर्वाधारणा यह है कि सेवार्थी को अपने व्यवहारों का नियंत्रण करने की स्वतंत्रता है और यह उसका उसका ही उत्तरदायित्व है। ओके, यहाँ पर क्या देखो ध्यान दिया जा रहा है कि इसमें पूर्वाधारणा यह है कि जो सेवार्थी है वो अपने व्यवहारों का नियंत्रण करने की स्वतंत्रता उसको है, उसके जो व्यवहार है उसको नियंत्रित कर सकता है, ठीक है, और तथा साथ ही साथ यह उसका ही उत्तरदायित्व है, उसी की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। ओके, चिकित्सक केवल एक सुगम करता, मतलब चिकित्सक क्या होगा, सुगम करता, रास्ते को खाली इजनेस देगा, मार्गदर्शक होगा, बताता रहेगा, बाकी सब कुछ करना सेवार्थी को है। फिर कह रहे हैं चिकित्सा की सफलता आ, के लिए सेवार्थी स्वयं उत्तरदायी होता है। ऐसे कंडीशन में जो चिकित्सा हो रही है उसके लिए सेवार्थी खुद वही उत्तरदायी होगा। चिकित्सा का मुख्य उद्देश्य सेवार्थी की जागरूकता को बढ़ाना है। यहाँ पर चिकित्सा का मुख्य उद्देश्य है सेवार्थी की जागरूकता को बढ़ाना, उसको अवेयर करना। जैसे एक बच्चा होता है, मैंने एग्जांपल दिया था अभी आपको कि बच्चा ने बोला कि नहीं नहीं मुझे डैडी या मम्मी मुझे चाहिए चांद, ओके, या मुझे हवाई जहाज चाहिए, घर में ही चाहिए हवाई जहाज जो ऊपर उड़ रही है, ठीक है, तो बच्चे को बोला जाएगा यस ठीक है बेटा आपको मिल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है ना, तो उसको अवेयर कराया जाएगा। या बच्चा बच्चा पहली बार आग देखा, आग मतलब उसने फ्लेम देखा पहली बार, है ना, तो उसको उसको लगा नहीं यार बहुत ही मजेदार चीज है, इसको खा लेने, इसको पकड़ ले, इसको छू ले, है ना, तो उसको पहले माँ बाप उसको रोकेंगे, है ना, जब नहीं मानेगा तो उसको अवेयर कराएंगे, ले जाएंगे उसके पास, हल्का उसको टच करके दिखाई देंगे, बस उसको समझ में आ जाएगा, अवेयर जैसे हो जाएगा वैसे ऑटोमेटिक दूर भागेगा। तो यहाँ पर अवेयरनेस बढ़ाई जानी है स्टूडेंट्स, और जब ये अवेयरनेस सही ढंग से नहीं होती तो मुक्त अभिव्यक्ति में यही समस्या कर देती है। जैसे आपको आगे बताया रहा है, जैसे जैसे सेवार्थी अपने विशिष्ट व्यक्तिगत अनुभव को समझने लगता है वह स्वस्थ होने लगता है और सेवार्थी आत्मसमृद्धि की प्रक्रिया को प्रारंभ करता है जिससे वह स्वस्थ हो जाता है। Okay students, so I hope आपने इस पॉइंट को बहुत ही अच्छे से समझ लिया होगा। ओके, सो आगे चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट आपका आता है अस्तित्वपरक चिकित्सा। अब क्या कह रहे हैं अस्तित्वपरक चिकित्सा के अंतर्गत, ठीक है, कह रहे हैं जो अस्तित्वपरक चिकित्सा होती है ये क्या होता है, इसके अंदर अंतर्गत सबसे पहले आपको बताया रहा है विक्टर फ्रैंकल। ये जो विक्टर फ्रैंकल थे एक मनोवैज्ञानिक है बेसिकली, कह रहा है नामक एक मनोविज्ञानी और तंत्रिक तंत्रिका विज्ञानी, मतलब एक बेसिकली न्यूरोलॉजिस्ट आप इसे कहते हैं, नर्वस आप कह सकते हैं, साइंटिस्ट भी थे, न्यूरोलॉजिस्ट कह सकते हैं, ज्यादा बेटर होगा। कह रहा है ने उद्बोधक चिकित्सा, उद्बोधक चिकित्सा कहने का मतलब लोगोथेरेपी से कहा गया, ठीक है, प्रतिपादित किया। तो आपका देखो एक क्वेश्चन यहां से बन गया एमसीक्यू क्वेश्चन। विक्टर फ्रैंकल नाम के एक मनोरोग विज्ञानी थे, है ना, और साथ ही साथ ये तंत्रिका विज्ञानी भी हैं। इन्होंने क्या एक थेरेपी दी थी, एक लोगोथेरेपी जिसका नाम है उद्बोधक चिकित्सा। तो उद्बोधक चिकित्सा किसने दिया, विक्टर फ्रैंकल ने दिया। जहां पर लोगोस का मतलब क्या होता है, आपसे ये भी क्वेश्चन आ सकता है, लोगोस का मतलब क्या होगा, है ना, तो लोगोस का क्वेश्चन का मतलब भी पूछा सकता है। लोगोस का मतलब क्या होता है, आत्मा होता है, या आत्मा कह सकते हैं आत्मा के लिए ग्रीक भाषा में इस शब्द का प्रयोग किया गया है। उद्बोधक का मतलब होता है या उद्बोधक चिकित्सा का यहाँ मतलब है आ, कि आत्मा का उपचार। तो यहाँ पर आत्मा का बेसिकली उपचार होता है। ओके स्टूडेंट्स, इसके थेरेपी, इस थेरेपी के अंतर्गत कहें आप ऐसा कह सकते हैं। कह रहे फ्रैंकल जीवन के प्रति खतरनाक परिस्थितियों में भी अर्थ प्राप्त करने की इस प्रक्रिया को अर्थ निर्माण की प्रक्रिया कहते हैं। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि अर्थ निर्माण आ, क्या कहते हैं, फ्रैंकल, विक्टर फ्रैंकल जो है आ, क्या कहते हैं, आ, उनके इस उद्बोधक चिकित्सा थेरेपी को बेसिकली या जिन्होंने प्रतिपादित किया इस थेरेपी को हम और किस नाम से जानते हैं, तो आप ध्यान रखना अर्थ निर्माण की प्रक्रिया से भी इसे हम जानते हैं। इस अर्थ निर्माण की प्रक्रिया का आधार व्यक्ति की अपने अस्तित्व का आध्यात्मिक सत्य प्राप्त करने की खोज होती है। बड़ी इंटरेस्टिंग बात बता रहे हैं स्टूडेंट्स, थोड़ा सा आध्यात्मिक हम लोग थोड़ा स्पिरिचुअल हो जाते हैं हम लोग। कह रहे हैं कि व्यक्ति कि अपनी अस्तित्व, मतलब आपकी जो स्टेबिलिटी है, आप कौन हैं, उसको समझाने के लिए, राइट, आध्यात्मिक सत्य प्राप्त करने की खोज होती है इसमें। जैसे एक अचेतन मन होता है, जैसे एक अचेतन मन होता है जो मूल जो मूल प्रवृत्तियों का भंडार है, जिसके अंदर बहुत सारी प्रवृत्तियां हैं जो कि हमने अध्याय दो में देखी भी हैं, कह रहा उसी तरह एक आध्यात्मिक अचेतन भी होता है जिसके अंदर हमें प्रेम, सौंदर्यात्मक अभिज्ञता और जीवन के मूल्यों का भंडार हमें मिलता है, राइट। तो हमें आध्यात्मिक अचेतन में हमें प्रेम मिलता है, जो प्रेम है बेसिकली एक आध्यात्मिक अचेतन में होता है स्टूडेंट। प्रेम बहुत बड़ी शक्ति होती है, प्रेम से सब कुछ जीता जा सकता है, प्रेम बहुत ही बड़ी शक्ति होती है स्टूडेंट। उसी तरह से सौंदर्यात्मक और अभिज्ञता यहाँ बताया है। यहाँ पर सौंदर्यात्मक मतलब आप इसे आप ऐसा समझ सकते हैं, ऐसे लोग जिसे इंग्लिश में एस, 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 एस्थेटिक बोलते हैं, सॉरी, इसे इंग्लिश में स्टूडेंट्स सौंदर्यात्मक को स्टूडेंट्स इंग्लिश में एस्थेटिक बोलते हैं। यहाँ पर आ, अभिज्ञता का मतलब हो गया अवेयरनेस। तो एस्थेटिक अवेयरनेस कहने का मतलब ऐसे लोग जो आ, जितनी भी चीजें जो जहां पर कला या आर्ट्स जहां पर चीजें होती हैं, ऐसी आर्ट आर्ट वाली चीजें होती हैं जो उसके सौंदर्य सौंदर्य को लेकर जो थोड़ा सा क्या होता है, बहुत ज्यादा अवेयर होता है, ज्यादा जागरूक होता है, ज्यादा समझता है, ऐसा आप समझ सकते हैं। और जीवन मूल्यों का भंडार होता है। ओके, कह रहा है जब व्यक्ति के अस्तित्व पर अस्तित्व के शारीरिक, मनोवैज्ञानिक और आध्यात्मिक पक्षों से जीवन की समस्या जुड़ती हैं। कह रहे हैं कि यहाँ पर जब व्यक्ति के अस्तित्व के शारीरिक हो या मनोवैज्ञानिक या आध्यात्मिक पक्षों से जीवन की समस्या जुड़ती है तो तंत्रिका तापी दुश्चिंता उत्पन्न होती है स्टूडेंट्स। फिर आपको आगे बता रहे हैं फ्रैंकल ने निरर्थकता की भावना को उत्पन्न करने में आध्यात्मिक दुश्चिंता की भूमिका पर जोर दिया। ओके, निरर्थकता की भावना जो उत्पन्न हो जाती है हमारे अंदर, उसको लेकर उन्होंने बताया कि आध्यात्मिक दुश्चिंता की जो भूमिका पे यहाँ उन्होंने जोड़ दिया और इसलिए इसे इसलिए स्टूडेंट्स इसे कहा जाता है अस्तित्व दुश्चिंता, जिसे हम एग्जिस्टेंशियल एंजाइटी भी कह सकते हैं, राइट। अर्थात आध्यात्मिक मूल की तंत्रिका तापी दुश्चिंता कहा जा सकता है। ओके स्टूडेंट्स, फिर आपको आगे बताया जा रहा है कि उद्बोधक चिकित्सा का उद्देश्य अपने जीवन की परिस्थितियों को ध्यान में रखे बिना जीवन में अर्थवत्ता और उत्तरदायित्व बोध प्राप्त करने में सेवार्थी की सहायता करना है। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ जरा ध्यान समझो कि यहाँ पर उद्बोधक चिकित्सा का उद्देश्य बताया जा रहा है। आपसे पूछा जाएगा उद्बोधक चिकित्सा का उद्देश्य बेसिकली क्या है कहा जाएगा, तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, कह रहे हैं कि आ, इसका जो बेसिकली अर्थ यहाँ निकलेगा, कह रहे हैं कि अपने जीवन की परिस्थितियों का ध्यान में रखे बिना, मतलब जो भी आपके जीवन की परिस्थितियां चाहे वो सीधी हैं आपके विपरीत हैं, क्या कहते हैं आपके अकॉर्डिंग चल रही है, आपका जीवन की जो परिस्थितियां आपके अकॉर्डिंग चल रही है, है ना, जो आप चाह रहे हैं उसी के हिसाब से चीजें हो रही हैं, चाहे ऐसे हैं या आपके अपोजिट में है। ओके, सो जीवन में तब भी आपको क्या होगा, जीवन में आपको अर्थवत्ता या उत्तरदायित्व बोध प्राप्त करने में सेवार्थी की सहायता करना है। तो यहाँ पर ये चीज आपको बताई जा रही है, आपकी परिस्थितियां चाहे जो भी है, लेकिन आपको एक होता नहीं कि आपका जीवन का क्या अर्थ है, आप उसे समझना।
ज्यादा जरूरी है, है ना, उसका बोध होना ज्यादा जरूरी है, वो चीज आपको बताई जा रही है, तो वो आप वो यहाँ पर आप लिख सकते हैं। फिर आपको बताया गया इसमें चिकित्सक सेवार्थी के जीवन की विशिष्ट प्रकृति पर जोर देता है, मतलब उसकी जो विशिष्ट प्रकृति होगी उसके बारे में बताएगा और सेवार्थी को अपने जीवन में अर्थवत्ता प्राप्त करने के लिए प्रोत्साहित करता है। ओके, मतलब जीवन का जो मेन मेन मूल है उसे प्राप्त करने के लिए उसे प्रेरित करेगा या प्रोत्साहित करेगा। उद्बोधक चिकित्सा में चिकित्सक नस निष्कपट होता है। निष्कपट मतलब उसके अंदर कोई कपट नहीं होता, ऑब्वियस सी बात है, चिकित्सक को कपट में होना भी नहीं चाहिए और अपनी भावनाओं, मूल्यों और अपने अस्तित्व के बारे में सेवार्थी से खुलकर बात करता है, है ना, जो उसकी भावनाएं है वो उसे खुल के बात करता है। इसमें आज और अभी पर जोर दिया जाता है, उसमें आज मतलब जो प्रेजेंट टाइम में जो चल रही है उसी पे जोर दिया जाता है। अन्यारोपण को सक्रिय रूप से हतोत्साहित किया जाता है। अन्यारोपण का मतलब हो गया कि एक आपके अंदर ट्रांसफरेंस होना, मतलब आपके अंदर एक बदलाव जो होता है ना कि आप अपने अपने अंदर एक मतलब एक होता है ना कि आपके अंदर एक ऐसा कुछ बदलाव जिसे आप महसूस कर पा रहे हो, जो आप देख पा रहे हो, या किसी व्यक्ति के अंदर भी हो सकता है अन्यारोपण, जैसे कोई आपने व्यक्ति देखा, उस व्यक्ति के अंदर अचानक कोई ऐसे बदलाव आते हैं जो आपको देख के लगता है कि वो चीजें आपको समझ में आ रही हैं, उसके अंदर अन्यारोपण हुआ है, ट्रांसफरेंस हुआ है, है ना। इसे ट्रांसफॉर्मेशन भी कह सकते हैं। इसे बॉडी ट्रांसफॉर्मेशन होता है, दुबला पतला आदमी अपनी बॉडी बिल्डिंग करके अपनी अच्छी से सेहत बना ले तो उसका ट्रांसफॉर्मेशन हो गया। वैसे यहाँ पर हम मेंटली हम अन्यारोपण देखते हैं, पर्सनालिटी वाइज, व्यक्तित्व वाइज देखते हैं। ओके, फिर आपको आगे बताया जा रहा है कि उसका हतोत्साहित उसको हतोत्साहित किया जाता है, मतलब उसको ध्यान में नहीं रखा जाता। चिकित्सक सेवार्थी को वर्तमान की तत्कालिकता का स्मरण कराता है। जो चिकित्सक होता है उसको वर्तमान जो प्रेजेंट स्टेट चल रहा है उसी का उसको स्मरण कराता है और अपने अस्तित्व का अर्थ प्राप्त करने की प्रक्रिया में सेवार्थी को मदद करना चिकित्सक का लक्ष्य होता है। चिकित्सक का लक्ष्य होता है अपने अस्तित्व का वो सही अर्थ प्राप्त कर ले कि जीवन के जीवन का अस्तित्व बेसिकली है क्या, उसे वो समझाता है। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट आपका है सेवार्थी केंद्रित चिकित्सा। I hope अपने प्रीवियस को अच्छे से समझ लिया जो हमने अभी डिस्कस किया, राइट। तो अब हम नेक्स्ट अपना हेडिंग देख रहे हैं, मतलब इस सब हेडिंग है सेवार्थी केंद्रित चिकित्सा। सो, अब हम इसको देख रहे हैं। थोड़ा मैं जल्दीबाजी कर रहा हूँ स्टूडेंट, बिकॉज मैं चाहता हूँ वीडियो ज़्यादा बड़ी ना हो, लेकिन क्या करें, डिस्क्रिप्टिव होती है, एक्सप्लेन करना होता है बहुत जरूरी। अगर आपको समझाए नहीं तो मुझे ऐसा लगता है शायद मैं कम आपको एक्सप्लेन कर पा रहा हूँ, तो मैं उस वजह से एक्सप्लेन करता हूँ, एक्सप्लेन करता हूँ, टाइम लगता है, ठीक है। सो टाइम बेसिकली आपके लिए लग रहा है, तो अगर आप इसका यूज नहीं करेंगे, भागेंगे तो कोई फायदा नहीं है मेरी मेहनत का। ओके, सो यहाँ बताया जा रहा है स्टूडेंट सेवार्थी केंद्रित चिकित्सा कार्ल रोजर्स, अब इनका नाम भी आप ध्यान रखना, कार्ल रोजर्स द्वारा प्रतिपादित की गई है। रोजर्स ने वैज्ञानिक निग्रह को सेवार्थी केंद्रित चिकित्सा की यष्टिकृत पद्धति से संयुक्त किया है। ओके, अब यहाँ पर सबसे पहले आप समझ लें निग्रह का मतलब क्या होता है। निग्रह मतलब होता है जब कोई चीज थोड़ी सी आ, क्या कहते हैं, एक सर्टन फॉर्म में होती है। सर्टन फॉर्म कहने का मतलब कठोर आप समझ लीजिए, वैज्ञानिक कठोरता मतलब एक वैज्ञानिक रूपरेखा आप समझ लीजिए कि वैज्ञानिक तौर तरीके से देखा जा रहा है यहाँ पर। वैज्ञानिक तौर तरीके से सेवा, सेवार्थी केंद्रित चिकित्सा की यष्टिकृत पद्धति है। यष्टिकृत पद्धति का पद्धति का मतलब हो गया इंडिविजुअल, मतलब जो बंदा होगा या जो बंदी होगी, जो भी पर्सन होगा, जो मेल फीमेल जो भी हो सकता है, है ना, उसको लेकर के उस साइंटिफिक तरीके से आ, उसकी चिकित्सा की जानी है, से संयुक्त किया गया है। रोजर्स ने बेसिकली मन चिकित्सा में स्व के संप्रत्यय को प्रस्तुत किया है। ओके, स्व के संप्रत्यय, संप्रत्यय का मतलब क्या होता है, मैंने आपके साथ बहुत बार डिस्कस किया है। संप्रत्यय का मतलब होता है स्व का, जो आपको स्व को लेकर के, आप खुद को लेकर के आपको अपनी समझ, संप्रत्यय मतलब होता है आपकी धारणा, है ना, आपका कंसेप्ट क्या है, खुद को लेकर के आप कैसा महसूस करते हो, आपका कंसेप्ट क्या है खुद को लेकर के। और उनकी चिकित्सा का मानना है कि किसी व्यक्ति के अस्तित्व का मूल स्वतंत्रता और वर्ण होता है। ओके, मतलब कार्ल रोजर्स का मानना है किसी व्यक्ति का जो अस्तित्व होता है ना, उसका मेन क्या है, उसकी मूल स्वतंत्रता और वर्ण। स्वतंत्रता आप लोग समझते हो, वर्ण का मतलब हो गया उसकी खुद की चॉइस। ओके, तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। देखो आपका जो अस्तित्व है, है ना, आ, वो बेसिकली किस पे बेस करता है, आपकी अपनी मूल स्वतंत्रता और दूसरा आपकी अपनी चॉइस, आप कैसे चॉइस करते हो। चॉइस में आपका सोच भी होता है कि आप क्या सोचते हो दिन भर, है ना, जिस तरह सोचते हो उस, उस तरह से चीजें आपके साथ होंगी। अगर आपने आपको लेकर के आपका जो धारणा है, जो कंसेप्ट है वो नेगेटिव है, तो चीजें आपके साथ नेगेटिव कहीं ना कहीं से हो रही होंगी। तो आप इसे कुछ ऐसा भी जोड़ सकते हैं। अगर पॉजिटिव है तो पॉजिटिव होंगी, अब ऑब्वियस सी बात है स्टूडेंट्स, ठीक है। तो साइकोलॉजी आपको बहुत ही चीजें सिखा रही है और ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, साथ ही साथ आपके सेल्फ ग्रोथ, सेल्फ डेवलपमेंट के लिए भी इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, ठीक है। फिर आपको आपको आगे बता रहे हैं कि चिकित्सा एक ऐसे गर्मजोश का संबंध प्रदान करती है जिससे सेवार्थी अपनी विघटित भावनाओं के साथ संबंध हो सकता है, है ना। विघटित भावनाएं मतलब जो भावनाएं उसकी बिखर गई हैं, टूट गई हैं, उसके साथ संबंध हो सकता है। चिकित्सक तदनुभूति प्रदर्शित करता है और उस अवस्था में जो चिकित्सक होता है तदनुभूति प्रदर्शित करता है। तद, तदनुभूति का मतलब होता है, इंग्लिश में बहुत अच्छा वर्ड है एम्पैथी, है ना। एम्पैथी का मतलब हो गया, इसे मान लेते हैं कोई व्यक्ति है, उसने अपनी पीड़ा बताई कि हाँ भाई मुझे तकलीफ है, कुछ समस्या है, और इस बंदे ने इसकी पीड़ा को इसकी जगह पर खड़े होकर के महसूस किया, मतलब इसकी पोजीशन में गया नहीं, मतलब यहां नहीं खड़ा हो गया, मतलब अब इस व्यक्ति के स्तर पे रखा अपने आप को, इसकी कंडीशन में रखा और फिर महसूस किया, तो उस टाइम उसको जो फीलिंग मिली उसे कहते हैं तदनुभूति, से कहते हैं एम्पैथी। इसको लेकर के है, समझ पा रहा है उसकी परेशानी, है ना। एक होता है सिंपैथी, तो सिंपैथी वाला होता है सिर्फ सुनना और उसके प्रति थोड़ा सा दया भावना दिखाना, तो दैट्स कॉल्ड सिंपैथी। लेकिन उसके भावों को समझ ना पाना उसकी जगह जाकर के, तो यहाँ पर आ, उसकी जो तदनुभूति होती है, जो सेवार्थी होता है उसको समझता है कौन, चिकित्सक, अर्थात सेवार्थी के अनुभव को समझना। देखो बताया भी जा रहा है ऐसे कि वह उसी की हो, है ना, जैसे कि उसकी समस्या जो सेवार्थी है, ऐसा लगता है कि चिकित्सक ही है वो, और उसकी जगह पर खड़े होकर समझता है, उससे प्रति सहृदय होता है, राइट। सहृदय मतलब हृदय के साथ में होता है, और अशर्त सकारात्मक आदर रखता है। अशर्त सकारात्मक आदर मतलब जो भी बोलेगा उसको पॉजिटिव रखेगा, उसने उल्टा बोला गलत बोला तब भी कोई कंडीशन नहीं हो उसके अंदर, सकारात्मक ही रहेगा। बड़ी अच्छी बात यह भी है स्टूडेंट, ध्यान समझना है ना। मतलब ऐसा हो गया कि सोचो कि आप किसी ऐसे व्यक्ति के साथ में हो जो आपके साथ अशर्त सकारात्मक रहे, तो कितना महान व्यक्ति है, है कि नहीं। कोई शर्त नहीं उसने रखी, हर बात पे जो आपकी बात गलत है वहां भी सकारात्मक आपको लेगा और आपको सुधारने की कोशिश करेगा, तो ऐसा तो व्यक्ति महान ही होता है, राइट। तो यहाँ पर चिकित्सक वही काम करता है, अर्थात सेवार्थी जैसे जैसा है उसी रूप में उसे वह स्वीकार करता है। ऐसा नहीं बोलता कि नहीं भाई तू बदल के आ मेरे पास, तू जैसा है वैसे ही आ, मैं तेरे को वैसे बदल दूंगा। कह रहे हैं तदनुभूति चिकित्सा और सेवार्थी के बीच के एक सामयिक अनुदान, सामयिक अनुदान का मतलब होता है एक रेसोनेंस से कहते हैं, अनुदान का मतलब एक फ्रीक्वेंसी, एक मतलब कंपन जिसे कहेंगे, हाँ हिंदी का सबसे बढ़िया वर्ड कंपन, अनुदान का मतलब कंपन हो गया है ना। एक कंपन जो सामयिक जो इमोशनल जो कंपन हो रहा है, जैसे मान लेते हैं आप किसी से प्यार करते हैं, अगर लव एंड अफेक्शन हो सकता है किसी के प्रति हो सकता है, है ना, उसको गलत डायरेक्शन में मत लेके जाना, ठीक है। तो वो जो प्यार है जब आपके सामने वो व्यक्ति होता है या जिसको याद करते हो आपके अंदर कंपन सा होता है, ओके, एक अनु, अनुनाद सा होता है, राइट। सो अनुनाद इसे हम यहाँ पर रेसोनेंस कहेंगे, इंग्लिश का वर्ड है, तो वो सेटअप हो जाता है उनके बीच में। अशर्त सकारात्मक आदर यह बताता है कि चिकित्सक की सकारात्मक हार्दिकता सेवार्थी को उन उन भावनाओं पर आश्रित नहीं है जो वह चिकित्सक सत्र के दौरान प्रदर्शित करता है, है ना। ये उसकी उन भावनाओं पर नहीं है जो उसने दिखा दिया अपनी समस्या, जो बता दी कि नहीं सर मैं ऐसे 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 समस्या से गुजर रहा हूं, इस तरह से मेरी चीजें हैं, तो उस पर वो आश्रित नहीं होता, इसने बताया था ऐसे, तो उसके बेस पे उसके इवेलुएट कर लेगा और उसके अकॉर्डिंग उसके साथ व्यवहार करेगा। नहीं, ऐसा नहीं है। चिकित्सक एक महान कार्य करता है। तो अगर मैं आपको स्टूडेंट्स बताऊं तो चिकित्सक काम एक बहुत ही महान काम यहाँ पर है, ठीक है। कह रहा है ये अनन्य अशर्त हार्दिकता यह सुनिश्चित करती है कि सेवार्थी चिकित्सा के ऊपर विश्वास कर सकता है। सोचो, जो सेवार्थी होता है चिकित्सक पर पूरा विश्वास करता है और स्वयं को सुरक्षित महसूस करता है वो, है ना। जैसे होता है ना कि आप किसी के साथ जाते हो, अपने आप को उसके साथ जाकर बहुत ही सुरक्षित महसूस करते हो, ऐसे आपके जीवन में कोई ना कोई जरूर होगा, है ना। तो उसी तरह से कुछ बातें यहाँ पर आप समझ पा रहे होंगे। कह रहे हैं सेवार्थी इतना सुरक्षित महसूस करता है कि वह अपनी भावनाओं का अन्वेषण, मतलब खुद की भावनाओं को खोजने लगता है, उसमें अन्वेषण करता है, खोज करता है। मैंने ऐसा सोचा, ऐसा क्यों सोचा, उसके पीछे क्या लॉजिक है, वो तमाम चीजें सोच के सारी बातें उगलता है उसके सामने करने लगता है। और चिकित्सक सेवार्थी की भावनाओं का अनिर्णयात्मक तरीके से, मतलब एक मतलब होता है ना कि नॉन जजमेंटल होकर के परिवर्तन परिवर्तन उसमें लाता है। यह परिवर्तन सेवार्थी के कथनों को पुनः अभिव्यक्ति से प्राप्त किया जाता है। ओके, उसकी फिर पुनः अभिव्यक्ति देखी जाती है, उसकी पुनः उसका जो एक्सप्रेशन करने का तरीका होता है उसको देखा जाता है। अर्थात सेवार्थी के कथनों के अर्थ वर्धन के लिए उसे सरल स्पष्टीकरण मांगना, राइट, तो उसका एक सरल स्पष्टीकरण भी उससे मांगा जाता है। परिवर्तन की यह प्रक्रिया सेवार्थी को समाकलित होने में मदद करती है। इस तरह से सेवार्थी क्या होता है, पूरी तरह से समाकलित होने लगता है, है ना। मतलब एक जो बिखरा हुआ है, है ना, जो यहाँ देखा था ना विघटित, जो आपने शब्द देखा था, वो समाकलित हो रहा है। समायोजन बढ़ने के साथ साथ व्यक्तिगत संबंध भी सुधरते हैं उसके। सार यह है कि यह आ, सार यह है कि यह चिकित्सा सेवार्थी को अपना वास्तविक स्व होने में मदद करती है। वास्तविक स्व होने मतलब जो है, जो है सो है, जैसा है वैसा ही है, और उसके अंदर ही उसके जो कंसेप्ट है, उसका जो संप्रत्यय है, उसको सुधारता है, जिसमें चिकित्सक एक सुगमकर्ता की भूमिका निभाता है। ओके, जिसमें एक चिकित्सक सुगमकर्ता की भूमिका को निभाता है, उसको इजी कर देता है उसके रास्ते को। ठीक है स्टूडेंट्स, सो आई होप आप समझ पा रहे हो। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, चलो बड़ा एक अच्छा सा एग्जांपल मेरे दिमाग में आ गया। लेट्स से कि मैं कोई एक कॉमेडियन का एग्जांपल ले लूँ। अगर कॉमेडियन कॉमेडियन जितने होते हैं लगभग अपने कुछ बॉडली डिफेक्ट की वजह से या आवाज की वजह से या अपने बोलने की स्टाइल की वजह से या तमाम तमाम चीजें होती हैं जिसकी वजह से वो अपने ही बॉडी का, अपने ही आ, क्या कहते हैं आवाज का या ऐसे कुछ करके के वो लोग हंसाता है। ठीक है, अगर वो उस चीज को देखो पॉजिटिवली लेता है, राइट, उस चीज क्या करता है, पॉजिटिवली लेता है। अगर उस चीज को नेगेटिवली लेके चले वो कॉमेडियन, तो शायद उसका जीवन बहुत दुष्कर हो जाए स्टूडेंट्स। लेकिन उसको क्या करता है, पॉजिटिवली लेता है और अपने स्व के साथ में रहता है, अपना कंसेप्ट सही डायरेक्शन में रखता है, अपना संप्रत्यय सही दिशा में रख के चलता है। सो आई होप आप समझ गए होंगे। सो आपको आगे लेके चलते हैं स्टूडेंट्स। आपको बता दूं जल्दी से आपका टाइम वेस्ट किए बिना कि अगर आप क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स हैं या सीईटी एग्जाम के लिए, टेट एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि आपकी साइकोलॉजी की स्टडी हमारे साथ जुड़ के बहुत बेहतर की जा सकती है, तो और साथ ही साथ अगर आप सैंपल पेपर पढ़ते हैं या आप कोई ऐसी सीरीज को पढ़ते हैं जो स्पेशली साइकोलॉजी के लिए है, तो आप इसे मत पढ़िए स्टूडेंट्स। यहाँ पर न जाकर के आप हमसे जुड़ सकते हैं। अगर आपका यही गोल है कि क्लास ट्वेल्थ की साइकोलॉजी को इम्प्रूव किया जाए, सुधारा जाए, और यहाँ पर आप जो पैसा लगा रहे हैं यहाँ न लगा करके आप हमें हम हमारे साथ जुड़ करके आप हमारे एग्जाम बूस्टर के इस कोर्स को लेकर के अपने एग्जाम की प्रिपरेशन बहुत अच्छे से कर सकते हैं, राइट। सो इसके बारे में ढेर सारी बातें हमसे जानने के लिए हम बिगिनिंग में आपको व्हाट्सएप नंबर दिए थे, हमसे आप बात कर सकते हैं व्हाट्सएप पे डायरेक्टली। सो आप हमसे जुड़ सकते हैं स्टूडेंट। सो इसी के साथ मैं आप सबसे कहूंगा
Thank you.
thank you so much student. So that's all, till the time, take care and bye bye.